जब से ये दुनिया बनी है तब से अभी तक काफ़ी सारे बदलाव आ चुके हैं और यही इस दुनिया का रूल है। यहाँ पर चीज़ें हमेशा टाइम के साथ बदलती रहती हैं, पहले से और ज़्यादा बेहतर हो जाती हैं और जो चीज़ें नहीं बदलती ये दुनिया उसे भूल जाती है। आपने खुद देखा होगा कि पिछले बीस साल में ही इतना कुछ बदला है। कार, बाइक, फ़ोन, कपड़े, घर, यहाँ तक कि लोगों के लाइफ स्टाइल में भी पहले से काफ़ी बदलाव आ चुका है। और ये सही भी है, बदलाव से ही किसी चीज़ में ग्रोथ होती है। इस दुनिया में चाहे कोई भी फील्ड हो, हर चीज़ में कुछ ना कुछ बदलाव हो रहे हैं और उसी के साथ ग्रोथ हो रही है। ये दुनिया तो काफ़ी तेज़ी से बदल रही है, पर आप नहीं। आप पहले जैसे थे अभी भी वैसे हो, पहले जहाँ पर थे अभी भी वहीं पर हो, क्योंकि तुम्हें आदत पड़ चुकी है दूसरों के भरोसे जीने की। लेकिन अब और नहीं, क्योंकि अब समय आ चुका है खुद को बदलने का। अब समय आ चुका है खुद के लिए मेहनत करने का, खुद को इम्प्रूव करने का। देखो, मैं ये नहीं जानता कि तुम कौन हो, तुम्हारी ज़िंदगी में क्या चल रहा है, लेकिन इतना जरूर जानता हूँ कि आने वाले तीन महीने आपकी पूरी ज़िंदगी बदल सकते हैं। एक नई डायरेक्शन मिल सकता है आपकी लाइफ को। अगर इस वीडियो में बताई गई बातों को समझकर आपने अपनी लाइफ में अप्लाई कर लिया तो ये वीडियो आपके लिए एक Life Changing Video बन सकता है। आपके अंदर एक नई एनर्जी होगी और आपका कॉन्फिडेंस अभी से काफ़ी हद तक बढ़ जाएगा। और इंसान की success में इम्पोर्टेंस रोल उसके कॉन्फिडेंस का ही होता है। खुद को बदलना बोलने में जितना आसान है, करने में ही उतना ही मुश्किल है। इसमें बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है, खुद को कंट्रोल करना पड़ता है और सब कुछ करने के बाद तब जाकर इंसान के अंदर बदलाव दिखता है। तो तैयार हो जाओ तीन महीने खुद को घिसने के लिए, क्योंकि जो जितना घिसेगा उतना ही चमकेगा। आप में से कुछ लोग इतना सोच रहे होंगे तीन महीने में क्या ही हो जाएगा। फिर भी मैं आपको एक बात बता दूं कि इंसान को बदलने के लिए ज़्यादा फोकस की ज़रूरत होती है, ज़्यादा टाइम की नहीं। साइंस मानती है कि नब्बे दिन यानी तीन महीने तक अगर कोई इंसान किसी भी काम को रोज करे तो उसकी आदत बन जाती है और आदत से बनता है एक लाइफ स्टाइल और लाइफ स्टाइल से बनती है एक ज़िंदगी। बड़ी सीधी सी बात है, अगर आपको ज़िंदगी बदलनी है तो पहले आपको अपना लाइफ स्टाइल बदलना होगा और लाइफ स्टाइल बदलने के लिए अपनी आदतों को बदलना होगा और अपनी आदत को बदलने के लिए अपने दिन को सुधारना होगा। हर दिन छोटे छोटे बदलाव से आपकी पूरी ज़िंदगी बदल सकती है। हर दिन के छोटे छोटे सुधार से आपकी पूरी ज़िंदगी सुधर सकती है। रात को सोने से पहले अपना अगला दिन पूरा प्लान कर लो कि तुम्हें कल क्या करना है और जो चीज़ें उस प्लान में नहीं है उसे करने के बारे में सोचना भी नहीं है। नंबर वन, सबसे पहले खुद से झूठ बोलना बंद करो। सच का सामना करना सीखो, क्योंकि ये बात तो तुम्हें भी पता है, जो कुछ भी तुम बनना चाहते हो, जो भी तुम्हारा सपना है, उसके लिए मेहनत करने के बजाय तुम आलस कर रहे हो।
कहते हो कि कल करूंगा, जबकि तुम्हें भी पता है कि जो कुछ भी तुम बनना चाहते हो, जो कुछ भी तुम्हारा सपना है, उसके बदले तुम्हें मेहनत करने के बजाय आलस कर रहे हो। कहते हो कि कल करूंगा, जबकि तुम्हें भी पता है कल भी तुम आलस ही करने वाले हो। जो कुछ भी तुम बनना चाहते हो उसके लिए केवल सिर्फ तुम ही मेहनत नहीं कर रहे हो, काफी सारे और लोग भी हैं। जब किसी दिन कोई इंसान वहां पर सक्सेसफुल हो जाएगा तब तुम कहते हो कि उसकी तो किस्मत होगी, और ये सब कहते हुए काफी टाइम हो चुका है। इसलिए तुम्हारी आदत बन चुकी है खुद से झूठ बोलने की। तो दोस्त, खुद से कभी झूठ मत बोलो, क्योंकि खुद से झूठ बोलोगे तो खुद को ही धोखा दोगे। दूसरी बात, तीन महीने के लिए सेल्फिश बन जाओ, केवल अपनी ग्रोथ पर काम करो। दूसरा कौन क्या कर रहा है तुम्हें कोई मतलब नहीं होना चाहिए। हर उस चीज को छोड़ दो जिसे करने के बदले तुम्हें कुछ नहीं मिलता। छोड़ दो कुछ दिनों के लिए दोस्तों का साथ, टाइम पास, मोबाइल का फालतू यूज, आलस, दिखावा, अपनी बढ़ाई, हर उस चीज को छोड़ दो जिसे तुम्हें करने से कुछ नहीं मिलता। तुम्हारे दोस्त का अगर घूमने का मन है तुम्हें बुलाएगा, घूमना उसे है, मकसद उसका पूरा होगा, लेकिन तुम्हारा कुछ नहीं। तुम्हें बदले में क्या मिलेगा? कुछ भी नहीं, तुम्हारा तो केवल समय वेस्ट होगा। इसीलिए कह रहा हूँ, खुद को आइसोलेट कर लो, किसी से कोई मतलब मत रखो। तीन महीने बाद मिलना सबसे, उसके बाद देखना क्या बदलाव आता है तुम्हारे अंदर। इससे तुम्हारी वैल्यू भी बढ़ेगी, क्योंकि जो चीज़ ज़्यादा अवेलेबल होती है उसकी वैल्यू कोई नहीं करता, और जो चीज़ बहुत कम अवेलेबल होती है उसकी वैल्यू उतनी ही बढ़ जाती है, फिर उसकी वैल्यू सब करते हैं। तीसरा, खुद को किसी से कंपेयर मत करो। इंसान का कॉन्फिडेंस केवल तभी कम होता है जब वो खुद को उन लोगों से कंपेयर करता है जो उसी काम में टॉप लेवल पर हैं, लेकिन कभी ना कभी वो भी ग्राउंड लेवल पर थे। अगर तुम खुद को दूसरों से कंपेयर करोगे तो तुम्हें उससे केवल दर्द और डिप्रेशन ही मिलेगा। तुम्हारा कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल डाउन हो जाएगा। खुद को दूसरों से कंपेयर करने से अच्छा है तुम खुद को खुद से कंपेयर करो कि तुम कल क्या थे और आज क्या हो। क्या तुम्हारा आज कल से बेहतर है? अगर है तो तुम ग्रोथ कर रहे हो, तुम बदल रहे हो। चौथा पॉइंट, कभी भी खाली मत बैठो। लाइफ में इतना बिजी हो जाओ अपने गोल्स को लेकर कि तुम्हारे पास स्ट्रेस, डिप्रेशन, नफरत, गुस्सा जैसी फालतू चीज़ों के लिए कभी टाइम ही ना बचे, क्योंकि हमेशा खाली इंसान ही दुखी रहता है। अपने स्किल्स पर काम करो, उन्हें ग्रो करो। दुनिया का चाहे कितना भी अमीर इंसान क्यों ना हो, वो कभी भी खाली नहीं बैठते। या तो रीडिंग करते हैं, या तो अपनी स्किल्स पर काम करते हैं, या फिर अपनी फैमिली के साथ टाइम बिताते हैं। मतलब यह है कि तुम्हारी बॉडी हमेशा एक्टिव रहना चाहिए। कभी भी आलस्य नहीं करना। आलस्य और आराम में बहुत बड़ा फर्क है।
जो कि लोग नहीं पहचानते। आलस्य उसे कहते हैं जब इंसान कुछ करना नहीं चाहता, और आराम उसे कहते हैं जब इंसान कुछ करके थक चुका हो। देखो, गुलाम और राजा में एक सिंपल सा फर्क होता है कि राजा केवल कुछ समय के लिए लगातार मेहनत करता है और गुलाम जिंदगी भर रुक रुक कर मेहनत करता है। वो बीच बीच में आलस करता रहता है। सबसे खास बात, हमेशा डिसिप्लिन में रहें। याद रखना कि शासन उसी का चलता है जो अनुशासन से चलता है। मतलब कि जो बातें अभी तक मैंने आपको बताई हैं उनमें से कोई बात भूल मत जाना। तीन महीने के लिए खुद के गुरु बन जाओ, खुद से लड़ो। अगर जिंदगी में आगे बढ़ना है तो हर उस चीज को छोड़ दो, उस हर बुरी आदत को छोड़ना होगा जो तुम्हें रोक रही है, जिसने तुम्हारी टांग खींची हुई है। देखो, अब तुम मेहनत करो या ना करो, नौकरी तुम्हें कहीं ना कहीं मिल ही जाएगी। बस फर्क ये है कि तुम्हारी ज़िंदगी की डोर किसी और के हाथ में होगी। तुम्हारी लाइफ को कोई और डिजाइन करेगा और कोई कंट्रोल करेगा। जितना तुम उसे फ़ायदा दोगे उसका कुछ हिस्सा वो तुम्हें दे देगा। अगर ये सब नहीं चाहते हो तो केवल कुछ समय के लिए लगातार मेहनत करो। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो अपने साथियों के साथ शेयर जरूर करें। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।